पंजाब में विधान सभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस ने 30 विधायकों के नाम टिकेट के लिए फाइनल किये हैं जबकि 17 विधायकों का टिकेट कतना तै है पंजाब में विधान सभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस की केंद्रिये चुनाओ समीती की पहले बैठक हुई जिसमें उमीदवारों के नाम पर चर्चा हुई चुनाओ समीती बैठक से पहले उमीदवारों के नाम के चिन को लेके पंजाब कॉंग्रेस की स्क्रीनिंग कमीट की कई बैठ के हो चुकी हैं पंजाब इलेक्षन के लिए कॉंग्रेस ने उमीदवारों की पहली लिस्ट तयार कर ली है सूत्रों के मुताबिक लिस्ट में 30 विधायकों के नाम शामिल है जिने टिकेट दिया जाएगा जबकि 17 विधायकों का टिकेट कटना तै है आपको बता दू कि कॉंग्रेस की केंद्रिये चुनाव समीती की बैठक में पंजाब के मुख्य मंत्री चरण जी सिंग चन्नी के नाम पर भी चर्चा हुई कॉंग्रेस में पार्टी अध्यक्षित तूनिया गांधी के नितित्व में गुरुवार को हुई केंद्रिये चुनाव समीती की बैठक में पंजाब विधान सभा चुनाव के लिए अपने उमीद्वारों के नामों को अंतिंग रूप दिया डिजिटल माध्यम से आयूजित बैठक में पार्टी के सभी उमीद्वारों पा चर्चा हुई सूत्रों से है पता चल रहा है तो आपका क्या कहना है इस खबर पर इपनी राय कॉमेंट बॉक्स पर अवश्य बताएं और आगे की नियूस के लिए देखते रहें एक्स झाल